नवस्कार दोस्तों आज मैंने सलफर के बारे में बताने जा रहा हूँ जो की हुम्यो पैथिक में संजीब में सक्ति के नाम से जाना जाता है यह दवा डॉक्टर हेनी मैं सेमूल के तजर्वे के नुसाथ यह दवा एक महान एंटिसोरिक मेडिसिन है एंटिसोरिक का मतलब होता है मन में आई अपितकारी ताक्तों के कारण हत्रा की मान सिख फुजली बा सारीरिक कश्टों का ब्यक्सी को सामना करना परता है जो की सरीर में नई नई बीमारियों का कारण बनती है विशेष्टा सलखर का परियोग चर्मरोग जैसे की सुराइसी, जैसे की गीमा, जैसे की मुहासे, जैसे की फोड़ा फुनसी, जैसे की बवसीर आदी की सर्वोपरी और्दि है मानसिक लच्छन इनका बहुत मस्पूर्ण है, इनका मानसिक लच्छन अजीव गरीब होता है जैसे गले, सड़े, कपड़े को रिश्मी कपड़े बताते हैं, अपना मतलब आगे रखते हैं, दुसरे की परवार ना करते हैं, मन पतन की ओर दौरता है ऐसे पिसें जलनखोर जालिम होते हैं, जो की बहुत ही गरीबी में लाखपती होने की बात करते हैं, इनका रोग ठंडी पानी से कम जाता है, लेकिन असनान से घिरना करते हैं, गरम जल से अराम मिलता है Sulfur the king of anti-soric medicine, Sulfur is master of eczema, Sulfur का परियोग हटी पोटेंसी में लेना चाहिए, मात महिने में तीन खुराक, सुबह सुबह पाच-पाच गोली तीन दीन तक ले, फिर दुसरे महिने तीन खुराक ले, फिर तिसरे महिने तीन खुराक ले, इसके बाद अपना आपका चर्म रोग, खुजली एक जीमा महा से ठीक हो जाएंगे, मल्हम का परियोग न करें, सिर्फ नारियल तेल का परियोग करें, लचन अनुसार हीं दवा का चुनाब करें, नहीं तो किसी अनुभवी होमियोपाइथिक डॉक्टर के संपर्क करें, ताकि समाज में होमियोपाइथिक की जानकारी हो सके, सल्फर इस क्रॉनिक ऑफ एको नाइट इफूट डीजी, हम जानते हैं कि अच्छे दोस्त बहुत कम मिलते हैं, लेकिन हम उन्हें अच्छे से जानते हैं, इसलिए सल्फर एको नाइट का परमित्र है, नमस्यवाए कि अच्छे से जानते हैं, इसलिए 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 से